नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पाकिस्तानी एक्ट्रेस आएशा उमर ने हाल ही में अपने ही देश में सुरक्षित महसूस न करने की बात कही। उनका कहना है कि कराची में कोई भी लड़की सेफ नहीं है। वो उस दिन के इंतजार में है जब लड़कियां किडनैपिंग और रेप के डर के बिना बाहर सड़कों पर घूम सकेगी। इसके साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि महज तीन साल की उम्र में उनके पड़ोसी के कुक ने उनके साथ हैरेसमेंट किया था। अदनान फैजल के पॉडकास्ट में आएशा उमर ने कहा, यहाँ बहुत करप्शन है, अशिक्षा है, हम इसके लिए लोगों को दोष नहीं दे सकते, वो हेल्पलेस है। आम लोग पेट्रोल तक नहीं खरीद सकते। पूरी दुनिया कितनी आगे जा रही है और हमारा मुल्क कहाँ जा रहा है, ये बहुत दुखद है। मुझे यहाँ अगर सबसे बड़ी कोई प्रॉब्लम है तो वो है सेफ्टी की। मैं चाहती हूँ कि सड़क पर चल सकूँ। हर इंसान की बेसिक नीड है कि आप खुली हवा में चल सके। क्या यहाँ कोई भी लड़की खुलकर सड़क में घूम सकती है? सिर्फ कोविड लॉकडाउन में ही हम खुलकर वॉक कर सके हैं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।